hello friends, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक beautiful bottle art. बहुत ही सुंदर आर्ट बॉटल का हमने तैयार किया है। पूरा वीडियो देखिएगा अंत तक। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले एक वेस्ट मटेरियल बॉटल लेनी लिए आपको, मतलब आप कोई भी बॉटल ले सकते हैं, चाहे वो कोई भी हो, कोई भी बॉटल ले सकते हैं, plastic की, कांच की, कोई सी भी। तो सबसे पहले आपको बेस कोट कर लेना वाइट स्पॉन्ज से। फिर उसके बाद में इस तरीके की बॉटल वाइट कलर की तैयार हो जाएगी आपकी। आपको सुखा देना है उसको। अब आपको क्या करना है, ब्लैक और ग्रीन कलर का एक्रेलिक पेंट लेना है, कलर लेना है। अब इन दोनों को मिक्स करना है, प्रॉपर मिक्स नहीं करना। मतलब जब हम एक पत्ता हमने लिया है, ये हमारे पास जो पत्ता है ये बथुआ का है। अब आप अपनी पसंद का कोई भी पत्ता ले सकते हैं। तो आपको ना पूरा इक्वल एक कलर नहीं करना है, मतलब ब्लैक या ग्रीन नहीं करना है। कहीं पे ग्रीन का टिंच आना चाहिए, कहीं पे ब्लैक आना चाहिए। देखिए हम आर्ट पीस बना रहे हैं, हम अपने हाथों से बना रहे हैं, मतलब हैंडमेड है ये, हस्तशिल्प, हस्तकला, अपने हाथों की कला दिखा रहे हैं, तो वो इवन नहीं होती है, है ना। तो हमें इस तरीके से बनाना है कि अगर हम इसी बॉटल को दोबारा भी बनाएं तो सेम ना बने, है ना, एकदम डिफरेंट होना चाहिए, अलग अलग, कहीं पे ग्रीन टिंच, कहीं पे ब्लैक टिंच, इस तरीके से हमें बॉटल रेडी करनी है। तो देखिए ये अब हमको जो हमने पत्ते कलर करके पूरी बॉटल पे लगा दिया है, अब इनको पाँच मिनट आप ऐसे ही छोड़ देना है, ठीक है। तो थोड़ा वो स्टिकी हो जाएंगे, चिपक जाएंगे हल्के से। फिर उसके बाद में आपको लेमन येलो कलर लेना है एक्रिलिक का, और आपको फिर एक स्पॉन्ज लेना है, ठीक है। आप कोई भी ले सकते हैं, स्पॉन्ज टेबर भी ले सकते हैं आप, इस तरीके इस तरीके का भी ले सकते हैं, या फिर आप जो फॉर्म होती है उसको भी ले सकते हैं। और आप चाहें तो आप ब्रश भी ले सकते हैं, कुछ भी जो आपका मन करे, जो आपके पास अवेलेबल हो। जो ही नहीं है कि हमारे पास नहीं है तो हम नहीं बनाएंगे, नहीं, जो आपके पास आप इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। इस तरीके से आप पूरी बॉटल पे लेमन येलो कलर कर दीजिए, या आप अपनी पसंद का कलर कर सकते हैं। तो ये नियॉन कलर था इसलिए मैंने इसको चूज़ किया, काफ़ी काफ़ी अच्छा लग रहा था, क्योंकि मैंने पहले आ, मिक्स करके देखा कि कौन सा ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो मेरे को ये अच्छा लगा, तो इसलिए मैंने इसको इस्तेमाल किया, ठीक है। मैं चाहती तो म्यूज़िक के साथ आपको दिखा सकती थी, लेकिन उसमें आपको कुछ समझ नहीं आता, तो जब हम बोल के बताते हैं तो अच्छे से समझ में आता है, ठीक है। म्यूज़िक के साथ में इतना नहीं पता चलता क्या हमने यूज़ करा है, क्या तरीका हमने, क्या टेक्निक यूज़ करी है, नहीं। देखिए नीचे से ऊपर की ओर, ऊपर से नीचे की ओर, एक फिनिशिंग के साथ को आपको इसको कर देना है। फिर देखिए हमने ये जो देखिए अब देखिए कितना अच्छा वाइट भी है, हल्का टिंच ग्रीन का है, हल्का ब्लैक का है, और ब्लैक और ग्रीन मिलके डार्क ग्रीन बन गया, तो बहुत ही सुंदर। देखिए वीडियो में इतना अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन रियल में बहुत सुंदर ये बन के रेडी हुआ है।
देखिए अगर आप देख सकते हैं, अगर आप ध्यान देंगे तो कहीं कहीं ग्रीन, कहीं कहीं ब्लैक आपको दिखाई देगा। देखिए अब मैंने फेविकोल ले लिया है और ये मैंने सीक्वेंस यानी कि सितारे ले लिए हैं। ये आपको कहीं भी शॉप पे मिल जाएंगे, ज़रूरी नहीं आप यही लगाएं, आप छोटे मिरर लगा सकते हैं, बीड्स लगा सकते हैं। ये मैंने आप, आपको एक आइडिया दिया है कि आप इसको इस तरीके से भी रेडी कर सकते हैं, मतलब इसको डेकोरेट हम अपनी पसंद से कर सकते हैं। देखिए मैंने ये सीक्वेंस सितारे ले लिए हैं और टूथपिक की हेल्प से एडजस्ट करते हुए इसको लगा दिया है। ठीक है friends, ये फिर मैंने एक गोल्ड कलर ले लिया है, ये देखिए, और इस तरीके से सारे में लीफ में डिज़ाइन बना दिया। देखिए इस तरीके से, मतलब जो लीफ की जो पत्ते की शेप है सेम उसी शेप को हमने गोल्डन कलर से हाईलाइट कर दिया है। तो ग्लिटर गोल्डन कलर है तो काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। ये मोबाइल में आपको इतना अच्छा नहीं लगेगा जितना ये रियल में अच्छा लगेगा। इतना इसमें नहीं शो हो रहा है क्योंकि हमारे यहाँ थोड़ी सी लाइट ही वो है। तो ये देखिए इस तरीके से आप थोड़ा सा टूथपिक में हल्का सा फेविकोल लगा लीजिए, उससे उठाते जाइए और लगाते जाइए। देखिए कितना सुंदर हो गया। फिर इसको हमने सुखा लिया पूरी बॉटल पे। आ, पहले हमने सीक्वेंस चिपका दिए, फिर चारों तरफ गोल्डन ग्लिटर से, गोल्डन पेंट से हमने कर लिया। आप देखिए कितना सुंदर लग रहा है। फिर हमने क्या करा, इसको सुखाकर फिर इसके ऊपर ग्लोस लगा दिया। देखिए आप मैट फिनिश देना चाहते हैं तो आपको मैट फिनिश भी आप दे सकते हैं, तो आपको मैट फिनिश का आ, लेना होगा वर्निश। देखिए अब हमने बोतल ली और इस पर ये देखिए मैंने तो सस्ता जुगाड़ किया हुआ है, सिक्सटी सेवन रुपीज़ का एशियन पेंट का ये है वर्निश, वो मैं लगाती हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा येलो टिंच होता है तो इसलिए ये इस पर जा रहा है। ठीक है friends, आप डेकोर वर्निश भी ले सकते हैं, वो ढाई सौ रुपये का आएगा, ऑनलाइन मंगा लीजिए। बट भाई मैंने तो सस्ता जुगाड़ किया हुआ है। देखिए अब सारे में इसको लगाते इतना सुंदर ग्लोस आ गया पूरी बॉटल पे, और सूखने के बाद तो इतना बहुत सुंदर लग रहा था, ऐसा शाइन कर रहा था, बहुत अच्छा। इस तरीके से देखिए नीचे से ऊपर एक एक ब्रश जो आपको चलाना है नीचे से ऊपर की ओर, और एक फिनिश में चलाना है आपको ना, बीच में आ, रोकना नहीं है। देखिए एक फिनिश में आपको चलाना है और पूरी बॉटल पे ग्लोस लगा देना है। इससे क्या होगा तो आप, आप इसको जैसे डस्ट आ गई है ऊपर इसके आपने रखा हुआ है, शोकेस में रखा हुआ है या कहीं भी रखा हुआ है, है ना, आपने इसमें फ्लावर लगाए हैं, आप इसमें लाइट लगा सकते हैं, लैंप की तरह यूज़ कर सकते हैं इसको। आप चाहें तो इसको आप flower pot की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको किसी चीज़ के साथ में डेकोरेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत पर्पज़ से आप इसको यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी सुंदर तैयार हो जाएगी। और सबसे बड़ी बात ये है कि जब आप इस पर वर्निश लगा देंगे तो ये सब चीज़ें लॉक हो जाएंगी। जैसे हम मेकअप करते हैं ना, एंड में मेकअप फिक्सर लगा देते हैं तो वो कहीं भी नहीं जाता, तो ऐसे ही आपको ग्लोस लगा देना है इसके ऊपर, यानी कि वर्निश, चाहे आप मैट लगाएं चाहे ग्लोस लगाएं, ठीक है। सेम उसी तरीके से अब देखिए हमारा आर्ट पीस बनके रेडी हो गया है। ये देखिए कितनी सुंदर हमारी बॉटल बनके रेडी हो गई है। और रियल में जब आप बनाओगे और देखोगे तो आप कहोगे, कमेंट भी करोगे, मेरे को यकीन है कि आपको बहुत पसंद आएगी मेरी वीडियो, क्योंकि काफ़ी मेहनत तीन दिन में बनी है फ्रेंड्स ये वीडियो जाकर। एक दिन पहले बेस कोट, फिर उसके बाद में ये। Please like, share and subscribe to my channel. Thank you friends.